क्या हाल है दोस्तों, welcome to share market in Hindi. इस वीडियो में हम लोग ये देखेंगे कि कैसे हम लोग TradingView Desktop application को डाउनलोड करके हमारे विंडोज़ Computer में इंस्टॉल कर सकते हैं और उसमें हमारे TradingView Account में लॉगिन कर सकते हैं। तो पहले हमें क्या करना है, हमारे Computer में जो भी ब्राउज़र इंस्टॉल्ड है उसे ओपन करना है। यहाँ पे मेरे Computer में गूगल क्रोम है तो मैं इसे ओपन कर देता हूँ और यहाँ पे हम लोग गूगल डॉट कॉम ओपन करेंगे और यहाँ पे हम लोग सर्च करेंगे TradingView Desktop application और यहाँ पे पहला रिजल्ट हम लोग देख सकते हैं TradingView Desktop application. हम लोग इस लिंक के ऊपर क्लिक करके इस वेब पेज को ओपन करेंगे और यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं TradingView desktop application Windows, Mac और लिनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम के लिए अवेलेबल है। और इससे हम लोगों को बहुत सारा बेनिफिट मिलता है। वो है कि अगर आप लोग मल्टीपल मॉनिटर यूज़ करते हैं तब आप लोग मल्टीपल मॉनिटर में TradingView को यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं विंडोज़ के लिए डाउनलोड करूँगा। डाउनलोड करने के लिए हम लोग इस डाउनलोड फॉर विंडोज़ बटन के ऊपर क्लिक करेंगे, डाउनलोड शुरू हो जाएगा। एक्चुअली ये इंस्टॉलर को डाउनलोड करेगा। तो यहाँ पे मैं डाउनलोड्स ओपन करता हूँ तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं TradingView app installer download हो गया है। तो अभी हम लोग क्या करेंगे, ये शो इन फोल्डर ऑप्शन के ऊपर क्लिक करेंगे। ये जहाँ पे हमने डाउनलोड को सेव किया है उस फोल्डर को ओपन करेगा। नॉर्मली ये डाउनलोड्स फोल्डर में रहता है। तो अभी TradingView को इंस्टॉल करने के लिए हम लोग इस फाइल के ऊपर डबल क्लिक करेंगे। अभी ये एक विंडो ओपन हो जाएगा और हम लोग यहाँ पे डायरेक्टली इंस्टॉल ऑप्शन के ऊपर क्लिक करेंगे। अभी ये TradingView को डाउनलोड करके हमारे Computer में इंस्टॉल करेगा। हमें ये ख़त्म होने तक वेट करना है। इंस्टॉलेशन ख़त्म होने के बाद ये ऑटोमेटिकली TradingView को लॉन्च करेगा, क्योंकि हमने यहाँ पे लॉन्च when ready ये जो चेकबॉक्स है इसे चेक करके रखा है। तो हम लोग यहाँ पे वेट करेंगे। इंस्टॉल ख़त्म होने पर TradingView अपने आप ओपन हो जाएगा। यहाँ पे अभी इंस्टॉलेशन ख़त्म हो गया है और TradingView को अपने आप यहाँ पे लॉन्च किया गया है। अभी यहाँ पे ये लोड हो गया है। तो हम लोग यहाँ पे इसको फुल स्क्रीन करेंगे, मैक्सिमाइज करेंगे। यहाँ पे अभी साइन इन करना है तो मैं इस साइन इन बटन के ऊपर क्लिक करता हूँ और अभी यहाँ पे ये कहता है कि welcome to TradingView, sign in with browser. अगर आपके पास TradingView Account है तो आप लोग इस बटन के ऊपर क्लिक करके साइन इन कर सकते हैं। अगर आपके पास अकाउंट नहीं है तो आप लोग यहाँ पे साइन अप ऑप्शन देख सकते हैं। इस ऑप्शन के ऊपर क्लिक करके एक अकाउंट बना सकते हैं। अगर आपको नहीं पता है कि अकाउंट कैसे बनाया जाए तो इसके बारे में मैंने एक वीडियो बनाया है, लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन पे दे दूंगा, आप लोग देख सकते हैं। तो यहाँ पे मैं अभी साइन इन विद ब्राउज़र इस ऑप्शन के ऊपर क्लिक करता हूँ।
अभी ये जो भी ब्राउज़र इंस्टॉल्ड है उसे ओपन करेगा और उस ब्राउज़र में अगर आप TradingView में साइन इन नहीं है तो आपको साइन इन करने के लिए बोलेगा। तो यहाँ पे मैं साइन इन कर देता हूँ। अभी यहाँ पे मैंने साइन इन किया है। तो अभी यहाँ पे एक पेज को डिस्प्ले करेगा और यहाँ पे कहता है ग्रांट एक्सेस। तो यहाँ पे मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूँ और एक डायलॉग बॉक्स आता है और एक कहता है कि TradingView को ओपन करे क्या। तो यहाँ पे हम लोग कहेंगे ओपन TradingView, इसके ऊपर क्लिक करेंगे। अभी यहाँ पे TradingView ओपन हो रहा है। तो अभी हम लोग यहाँ पे देख सकते हैं TradingView ओपन हो गया है। मैं मैं यहाँ पे इसे मैक्सिमाइज करता हूँ और अभी आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं निफ्टी का चार्ट यहाँ पे दिखाई दे रहा है। और जहाँ पे पहले साइन इन बता रहा था वहाँ पे अभी आ, मेरा यूज़र अकाउंट का जो जो पहला लेटर है उसे हम लोग देख सकते हैं। यहाँ पे हम लोग प्रोफाइल और साइन आउट भी चाहे तो कर सकते हैं। तो यहाँ पे इस तरह हम लोग TradingView desktop application को हमारे कंप्यूटर में डाउनलोड करके इंस्टॉल कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, अच्छा नहीं लगा तो डिसलाइक कीजिए। अगर आप लोग कुछ कहना चाहते हैं तो कमेंट कीजिए। इसी तरह के और वीडियोस देखने के लिए मेरे इस चैनल पे सब्सक्राइब कीजिए।